दो एडजस्टमेंट होता है, एक होता है फाइन एडजस्टमेंट और दूसरा होता है सेंट्रल एडजस्टमेंट। तो जो ये सेंट्रल एडजस्टमेंट मैं घुमा रहा हूँ, इससे ये होता है कि से एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और आज की वीडियो में आप लोग जानने वाले हो कि microscope के पार्ट्स और उसके क्या-क्या काम होते हैं, इसके बारे में फुल डिटेल में आपको ये वीडियो बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन जानकारी आपको पूरी पूरी मिलने वाली है इस वीडियो में। और आज के बाद से आप ये कभी नहीं पूछ पाओगे कि हाँ microscope का काम क्या होता है या कौन, कौन से पार्ट्स का नाम क्या होता है या कहाँ से हमें क्या करना होता है। ऐसी कोई भी दिक्कतें नहीं आएगी अगर ये पूरी वीडियो आप एक बार में देख लिए तो। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, चैनल पे बने रहो। और उसके बाद से चलिए हम वीडियो चालू करते हैं। सब्सक्राइब कर जरूर कर लेना चैनल को, वीडियो पसंद आए उसको लाइक और शेयर करते रहो, ऐसे ही सपोर्ट बनाते रहो दोस्तों। वादा करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको हमारे चैनल से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो नीचे का होता है, नीचे का स्टेज बोलते हैं, जहाँ के फोर्स बोलते हैं, जिसपे ये टिका हुआ होता है। दूसरा ये जो होता है इसको मैकेनिकल स्टेज बोलते हैं। अभी ये जो साइड में आप जो देख रहे हो, यहाँ पे दो एडजस्टमेंट होता है, एक होता है फाइन एडजस्टमेंट और दूसरा होता है सेंट्रल एडजस्टमेंट। तो जो ये सेंट्रल एडजस्टमेंट मैं घुमा रहा हूँ, इससे ये होता है कि हम स्लाइड को सेंटर में लाके एडजस्ट कर सकते हैं। दूसरा जो ये फाइन होता है, इससे ये काम होता है कि जब हम स्लाइड को क्लियर नहीं दिख रहा होता है तो उसको क्लियरिटी चेक करते हैं, यानी कि क्लियर करने का काम होता है। ये दोनों तरफ दिया होता है फाइन एडजस्टमेंट, और दोनों तरफ आप जाके चेक कर सकते हैं, दोनों हाथों से भी कर सकते हैं, या एक हाथ से आप स्लाइड देख सकते हैं या दूसरे हाथ से आप कर सकते हैं। उसके बाद से जो ये नीचे दिया होता है, ये आप जो देख सकते हैं, इसके बोलते हैं स्टेज कंट्रोल। और स्टेज कंट्रोल का काम ये होता है स्लाइड को आगे पीछे करने का काम होता है। इसमें दो होता है, एक छोटा और एक बड़ा होता है। तो एक से स्लाइड को आगे और पीछे करते हैं, यानी फील्ड चेंज करने का काम आता है। सीधी भाषा में आप लोग ये समझो तो इसे जो फील्ड होता है वो फील्ड को हम कैसे चेंज करेंगे, ये उसका मेन काम होता है। स्लाइड को आगे पीछे करने का और चेंज करने का काम ये करता है स्टेज कंट्रोल। उसके बाद से आप साइड में आओगे तो ये जो दिख रहे हो, इसे क्या करते हैं कि स्लाइड को हम सेट करते हैं। वहाँ पे जब भी हमें स्लाइड चेक करना होता है तो स्लाइड को वहाँ पर लगा के सेट करते हैं। यहाँ पे नीचे देखोगे तो यहाँ से लाइट जो पथ है, लाइट का सोर्स होता है, और साइड में यहाँ पे लाइट का बटन होता है। यहाँ से लाइट हम चालू करते हैं तो नीचे से जो प्रकाश होता है वो प्रकाश ऑन होता है और ऑन होकर ऊपर लेंस पे जाता है, और लेंस पे जाने के बाद से हम यहाँ से microscope को आइडेंटिफाई करते हैं। <clears throat> उसके बाद से जैसे कि आप नीचे देखोगे ये होता है, इसका काम दोस्तों ये होता है कि ये जब भी अगर हमें हंड्रेड एक्स पे देखना होता है या फोर्टी एक्स पे देखना होता है तो ये उसके द्वारा लेंस को सेट करने का काम करता है, यानी कि जो लाइट पथ है, लाइट पथ को सेट करने का काम करता है ये। यानी कि इसे हम लेंस के जो लाइट वाला भाग होता है उसको कम या ज़्यादा नीचे ऊपर करने की ज़रूरत पड़ती है। जब कभी भी याद रखना आप लोग, जब कभी भी अगर आप फोर्टी एक्स पे देख रहे हो तो फोर्टी एक्स पे यूरिन स्टूल ये सब चेक किया जाता है, तो जो ये लूप है वो नीचे की तरफ रहेगा। और यहाँ से जो देख सकते हैं जितना लेंस हम लगाएंगे जितने एक्स का उतने एक्स पे वहाँ पे लाके हम सेट कर सकते हैं, जिससे कि लाइट कम और ज़्यादा हो। अगर हमें हंड्रेड एक्स पे जाना है तो हंड्रेड एक्स पे इसको सेट करेंगे तो लाइट ज़्यादा होगा, फोर एक्स पे देखना है तो कम करेंगे फोर एक्स पे तो लाइट कम होगा। इसका काम ये होता है। उसके बाद से इसके बारे में सबको पता होगा, ये ऑप्टिकल लेंस होता है और ऑप्टिकल लेंस यहाँ से कम ज़्यादा अपने आंखों के हिसाब से आपको कितने दूर से कितने नज़दीक से देखना है ये सारा उसका एडजस्टमेंट होता है। एडजस्ट करके आप अपने हिसाब से इसको देख सकते हैं। फिर जहाँ तक हम बात करेंगे आगे, ये देख सकते हैं यहाँ पे फोर टाइप के लेंस होते हैं, फोर एक्स होते हैं, हंड्रेड फोर एक्स होते हैं, टेन एक्स होते हैं, फोर्टी एक्स और हंड्रेड एक्स। इसको जो घुमाने का तरीका है आप देख सकते हैं, जैसे मैं घुमा रहा हूँ इस तरह से चेंज किया जाता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जो लेंस होता है वो लेंस को पकड़ के घुमाते हैं, जिससे कि लेंस के डैमेज होने का खतरा रहता है। तो कभी भी आप ऊपर से उसको पकड़ के, एक तरह का ये उसका गर्दन होता है मतलब, तो वहाँ से पकड़ के आप उसको घुमा घुमाना चाहिए कभी भी लेंस को, जिससे कि लेंस को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ये देख सकते हैं आप। उसके बाद से आप यहाँ पे साइड में रखिए, साइड में एक और बटन होता है जो कि लाइट को कम और ज़्यादा करने का काम आता है। जैसे कि मान लो अगर आप फोर्टी एक्स पे देख रहे हो और फोर्टी एक्स पे नीचे से तो यहाँ पे सेट कर लिए, लेकिन उसके बाद भी अगर आपको और लाइट की ज़रूरत हो तो फिर कहाँ से करोगे, तो साइड में वो दिया होता है, वहाँ से आप लाइट को कम और ज़्यादा करने का काम करता है, यानी कि और फाइन करने के बाद से और ब्राइटनेस या डार्कनेस ऐसे करके आप आइडेंटिफाई करते हो। जब भी यूरिन या स्टूल हम देखते हैं तो ज़्यादातर डार्कनेस में ही देखना चाहिए, जिससे कि हमें पर्सल्स, एपिथेलियल सेल्स और बाकी सब बैक्टीरिया वगैरह पहचानने में आसानी होती है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये उसका हेड का ये एक लूप होता है, जिससे कि हम उसको घुमा भी सकते हैं। घुमा के आप जो भी एंगल देना चाहो वहाँ से आप देख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और आपको अभी एक वायर है, देख सकते हैं पूरी तरह से, ये ऊपर का हेड है और नीचे से ये बोर्ड से लाया हुआ एक पिन होता है जो कि यहाँ से हम सेट करते हैं, सेट करके जो कि लाइट का संचार यहाँ से होता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से डायरेक्टली आप मुझे बात कर सकते हो और कुछ डाउटफुल हो। तो मिलते हैं नए वीडियो में।